जय हिंद दोस्तों, आ गया हूँ फिर से एक नए वीडियो के साथ। और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Science 2 के क्वेश्चन पेपर की और उसके फुल सॉल्यूशन की। दोस्तों इस क्वेश्चन पेपर में से आपको 60 टू 70% एग्जाम में आ सकता है, तो इस वीडियो को पूरा एंड तक देखते रहिए। बात करें अगर दोस्तों फिलअप की, तो फर्स्ट है आपका transfer of information from molecule of DNA to mRNA is called, तो आपका राइट ऑप्शन है सी, ट्रांसक्रिप्शन। आइए अब सेकंड क्वेश्चन देख लेते हैं। For formation of plasma membrane dash molecules are necessary, तो यहाँ पर आपका राइट ऑप्शन है बी, ट्रांसलेशन। आइए अब थर्ड का देख लेते हैं। Dash is a cold blooded animal, तो यहाँ पर आपका बी ऑप्शन राइट है, स्नेक। बात करें अगर फोर्थ क्वेश्चन की, bacteria that are used to clear the oil spills are called dash, तो यहाँ पर आपका राइट आंसर है सी, हाइड्रोकार्बोनिक क्लास्टिक। ठीक है, बात करें अगर फिफ्थ क्वेश्चन की, तो यहाँ पर आपसे पूछा है transgenic raw potatoes generate the immunity against dash disease, तो यहाँ पर आपका आएगा राइट ऑप्शन बी, कोलेरा। आइए अब क्वेश्चन नंबर वन बी देख लेते हैं, जिसमें आपको फाइव क्वेश्चन दिए होंगे। आइए फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Find the correlation peripatus connecting link, तो अपेंडिक्स आपका क्या आ जाएगा, वेस्टिजियल ऑर्गन। क्या आ जाएगा, वेस्टिजियल ऑर्गन। अब अपेंडिक्स का हमारे बॉडी में कोई यूज नहीं रहा। ठीक है, बात करें अगर सेकंड की, write whether the statement is true और false. About ten thousand years ago wise man started to practice the agriculture, तो ये आपका आंसर है ट्रू।
आइए अब क्वेश्चन नंबर वन बी का थर्ड वाला देख लेते हैं। Name two coenzymes that help in cellular respiration. ये तो दोस्तों इसका आंसर आप लोग लिख सकते हो।
N A D H two and F A D H two. ठीक है, ये आपका आंसर रहेगा। आइए अब बात कर लेते हैं फोर्थ क्वेश्चन की। Find the odd man out, stigma, stolon, pollen और ओवरी, तो यहाँ पर आपका आंसर आ जाएगा पोलन। ठीक है, आइए अब फिफ्थ क्वेश्चन देख लेते हैं। तो यहाँ पर आपको एक डायग्राम दिया है और आपसे पूछा है what is shown in the given diagram, तो आपको लिखना है सोलर सेल्स इन पैरेलल। ठीक है, आइए अब क्वेश्चन नंबर टू देख लेते हैं। गिव रीजन आपका किस टाइप से आ सकता है। तो फर्स्ट है आपका fibre are one of the important nutrients. Second है आपका tiger from the Sundarban and rhinos from the Manas are under threat. ठीक है, और थर्ड वाले की बात करें तो the leech is used in Ayurvedic system of treatment. आइए अब इसका आंसर देख लेते हैं। ये रहा दोस्तों आपका आंसर और आपको गिव रीजन के फोर पॉइंट लिखना है। ठीक है, वो भी एकदम सिस्टमेटिक अच्छे प्रेजेंटेशन के साथ। और ये रहा आपका सेकंड वाले का आंसर। ठीक है, और ये रहा आपका थर्ड वाले का आंसर, ये आप लोग देख सकते हो थर्ड वाले का आंसर। बात करें दोस्तों अगर क्वेश्चन नंबर टू बी की, तो यहाँ पर आपको थ्री क्वेश्चन को सॉल्व करना है, ठीक है। तो फर्स्ट आपका क्वेश्चन बनता है what is the common between this two pictures, describe it in short. आपको दो पिक्चर दिया, एक अपने ईयर पिन्ना का है और दूसरा आपका विजडम टूथ है, आपको इसका आंसर लिखना है। ये रहा दोस्तों उसका आंसर, आप लोग देख सकते हो। फर्स्ट है आपका ईयर पिन्ना और सेकंड है आपका विजडम टूथ, ठीक है। वो वेस्टेजियल ऑर्गन है, अब इनका कोई यूज़ नहीं है, आगे आप लोग सब कुछ लिख सकते हो। सेकेंड क्वेश्चन है आपका write any two points of difference between aerobic and anaerobic respiration. आइए अब इसका आंसर भी देख लेते हैं। और ये रहा दोस्तों उसका आंसर, आप लोग देख सकते हो। आपको सिस्टमेटिक प्रॉपरली एकदम प्रॉपर वे में उसको लिखना है, ठीक है, एकदम पॉइंट वाइज अच्छे से आप लोग लिखना है इसका आंसर। थर्ड क्वेश्चन में आपको लिखा है identify the person in the given picture and what is his contribution for environment. पता नहीं ये असम के मिस्टर जाधव है, आइए अब इनका आंसर देख लेते हैं। उसका answer the photograph is of mister Jadav Molai Payeng, ठीक है। अ, ये क्या करते थे, ट्री प्लांटेशन का काम करते थे असम में, ठीक है। ये आप लोग लिख सकते हो पूरा आंसर देख के।
आइए दोस्तों अब क्वेश्चन नंबर फोर देख लेते हैं। Observe the figure and answer the following question, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो, first identify the given bacterium and write its name. Second है आपका what is the function carried on by this bacterium.
ये रहा दोस्तों उसका answer, the bacterium given in the picture is Alcanivorax borkumensis. हाँ, सेकंड में आपको लिखना है it can destroy the pyridines and other chemicals, therefore it is use to clear the oil spill, thus they are called hydrocarbonoclastic bacteria, ठीक है, ये आपका आंसर है। क्वेश्चन में आपको लिखा है identify the disaster and write its destructive effect, ठीक है, तो आपको इसको आइडेंटिफाई करना है। तो इसी तरह आपको किसी भी डिजास्टर का एक इमेज दे देंगे और आपको बोला होगा उसे आइडेंटिफाई करो और उसके डिस्ट्रक्टिव इफेक्ट बताओ, तो ठीक है, आप लोग इसका आंसर देख सकते हो। उसका answer the disaster shown in the picture is flood, ठीक है, उसके बाद आप उसका डिस्ट्रक्टिव इफेक्ट भी देखकर लिख सकते हो। बात करें दोस्तों अगर क्वेश्चन नंबर थ्री के फर्स्ट की, तो यहाँ पर आपको लिखा है identify the pointed parts from the given diagram and write their function, ठीक है, यहाँ पर ए, बी और सी आपको इनको आइडेंटिफाई करना है और उनके क्या फंक्शन है वो आपको लिखने हैं। तो सबसे पहले आप लोग लिख दोगे ए ओवरी, बी यूट्रस और सी वजाइना, फिर उसके आप लोग फंक्शन लिख दोगे, ठीक है, लाइन से।
सेकेंड क्वेश्चन है आपका, which precaution is shown by the following symbols, which disaster may occurs if following symbols are ignore. तो ये रहा दोस्तों आपका आंसर। फर्स्ट वाला था आपका एक्सप्लोजिव, सेकंड वाला था इन्फ्लेमेबल और थर्ड वाला था आपका ऑक्सीडाइजिंग। ठीक है, आप लोग ये आंसर देख के लिख सकते हो। थर्ड क्वेश्चन है आपका, how are threatened species classified, give example of any three category of threatened species. तो आइए अब इसका आंसर देख लेते हैं। फर्स्ट आपको लिखना था इंडेंजर्ड स्पेसीज, सेकंड में आप लोग लिखोगे रेयर स्पेसीज, थर्ड में वल्नरेबल स्पेसीज और फोर्थ वाले में इनडिटर्मिनेंट स्पेसीज। ठीक है, ये आपका आंसर। फोर्थ क्वेश्चन है, write the classification of the following animals. तो दोस्तों आपको एनिमल क्लासिफिकेशन का चैप्टर अच्छे से लर्न करके जाना है और इस तरह से आप अपना आंसर लिखोगे। ए आपका लिखोगे वॉल लिजर्ड, सेकंड आपका लिखोगे बटरफ्लाई और थर्ड आपका लिखोगे स्टारफिश। उसके बाद में आपको क्लासिफिकेशन करना है तीनों का। ठीक है, ये वाले चैप्टर को अच्छे से करके जाना, इसमें से आने के चांसेस बहुत ज़्यादा है। फिफ्थ क्वेश्चन है आपका, complete the following concept diagram xanthan gum. आपको यहाँ पर क्या करना है, आंसर को फिलअप करना है। ये रहा दोस्तों आपका आंसर, आप लोग देख सकते हो। सिक्स्थ क्वेश्चन है आपका, सॉल्व द फॉलोइंग क्रॉसवर्ड। तो फर्स्ट है आपका, the wrong habit picked up at young age that make you sick. तो ये फर्स्ट नंबर पे फर्स्ट का ही आपका आंसर स्टार्ट होगा। तो यहाँ पर आपको लिखना है एडिक्शन। बात करें अगर सेकंड की तो ये भी आपको अक्रॉस में लिखना है, this keep you happy and occupied. तो आप हैप्पी और ऑक्यूपाइड बिजी रहते किस चीज़ की वजह से, तो हॉबी की वजह से। थर्ड भी आपको डाउन में लिखना है, the telephone number that are useful. तो आपको यहाँ से स्टार्ट करना है, लिखना है हेल्पलाइन। बात करें अगर फोर्थ की तो ये आपको लिखा है आपके best friend when you are all alone they give lots of knowledge to. तो यहाँ पर आपको इसका आंसर लिखना है बुक्स। ठीक है, और बात करें अगर फिफ्थ वाले क्वेश्चन की तो यहाँ पर आपको दिया है this is necessary for maintaining good health. तो यहाँ पर आपको फिफ्थ वाले का आंसर भी डाउन में लिखना है योगा। ठीक है, सेवेंथ क्वेश्चन है आपका, what are the various ways to minimise the mental stress. ठीक है, तो इसका आंसर भी देख लेते हैं। तो फर्स्ट है आपका लाफ्टर क्लब, आप लोग लाफ्टर क्लब ज्वाइन कर सकते हो। गुड कम्युनिकेशन, अपने दोस्तों से अच्छी तरह बात बात कर सकते हो। राइटिंग लिखा है, आप लोग कुछ भी अपना लिख सकते हो कि आपसे क्या गलती हुई है ये सब। फोर्थ वाले में लिखा है हॉबीज़, आप कुछ अच्छी हॉबी को ज्वाइन कर सकते हो। ठीक है, तो ये, ये आपको इस आंसर में लिखना था। एट्थ क्वेश्चन है आपका, what are the different method that can be used by childless couple to get a baby. और बी आपका है which method is shown in the following figure. और सी आपका है write a short note on it. आइए अब इसका आंसर देख लेते हैं।
ये रहा दोस्तों एट्थ का ए का आंसर, ये बी का और ये रहा आपका सी का आंसर, ठीक है। बात करें अगर क्वेश्चन नंबर 4 की, तो यहाँ पर आपको दो क्वेश्चन दिए होंगे, एक होगा ईवीएस से और एक आपका होगा बायोलॉजी से, ठीक है। दो में से आपको किसी एक को अटेम्प्ट करना होगा। तो फर्स्ट क्वेश्चन आपका पैराग्राफ टाइप में है और ये आपको आया है ईवीएस वाले चैप्टर से। तो आइए यहाँ के क्वेश्चंस को देख लेते हैं। What is renewable energy? Second में आपसे पूछा है give the example of renewable energy, why will energy from fossil fuel to be over soon. Fourth में आपसे पूछा है name the renewable sources of energy which are not dependent on sun. और फिफ्थ में आपको पूछा है what which type of energy do we mostly use in India, ठीक है। इसका आंसर आपको पैसेज में से ढूंढ कर लिखना है, तो उसका आंसर आप लोग देख सकते हो, ठीक है। पूरे फाइव के फाइव आंसर आपके सामने आप लोग देख सकते हो। लेते हैं फोर्थ के सेकंड क्वेश्चन की, make a concept chart to show merits of biotechnology, ठीक है। तो ये आपका बायोलॉजी चैप्टर से आया है, मेरिट्स ऑफ बायोटेक्नोलॉजी। आपको इसका डीमेरिट भी लर्न कर लेना अच्छे से दोस्तों, उसका आंसर आप लोग देख सकते हो। स्कोर करना बहुत इजी है, ठीक है। आपको बायोलॉजी में 6 लेसन दिए गए हैं और ईवीएस के आपको 4 लेसन दिए गए हैं। तो आप ईवीएस के भी अगर 4 लेसन लर्न कर लेते हो और बायो में से किसी भी दो
लेसन को अच्छे से लर्न कर लेते हो तो आप लोग इजीली 30 टू 35 स्कोर कर सकते हो। बट आप लोगों को ऑब्जेक्टिव तो सभी लेसन के ही लर्न करने पड़ेंगे, ठीक है दोस्तों।
देख लेते हैं कि आपको आंसर का प्रेजेंटेशन कैसा देना है, ठीक है। तो ये देखिए, ये इस टाइप में आप लोग ऑब्जेक्टिव लिखोगे, ठीक है। ये देखिए, ये आपका ऑब्जेक्टिव के आंसर्स है, आपको क्वेश्चन पे फोकस नहीं करना है, आंसर प्रॉपर वे में लिखना है। ये देखिए, ये आपका गिव रीजन का आंसर है, ठीक है। ये आपका गिव रीजन का आंसर है। ये देखिए, ये पूरे आपके आंसर का पेपर प्रेजेंटेशन है आपका, आपको नीट एंड क्लीन अच्छे से लिखना है, ठीक है। ये देख लीजिए पूरे आंसर इस तरह से आपको प्रेजेंट करना है, ठीक है। एग्जाम में प्रेजेंट करना ही सबसे मेन होता है। जितना सुंदर आपका प्रेजेंटेशन हो-, होगा उतने ही अच्छे मार्क्स आपको मिलेंगे। ये रहा आपका पूरा प्रेजेंटेशन, देखिए किस तरह से आपको आंसर लिखना है, ठीक है। Question paper March 2020 की, तो इसके क्वेश्चन भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आप लोग एक बार देख लो और इनके आंसर को भी अच्छे से लर्न कर लेना, ठीक है। ये देखिए यहाँ पर आपका ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन, ये रहा दोस्तों आपका तीनों गिव रीजन, अच्छे से देख लेना। फिर उसके आगे ये देख ले सकते हो आप लोग क्वेश्चन, यहाँ पर जो आपको डायग्राम दिया है उसके बारे में आपको, अ, लिखना है। ये देखिए, ये माइक्रोब्स का इमेज दे दिया यहाँ पर, और बात करें अगर क्वेश्चन नंबर थ्री की, एनी फाइव जो आपको सॉल्व करने, तो उसके क्वेश्चन भी आप लोग देख सकते हो, ठीक है। ये आपके क्वेश्चन है, ये वाला क्वेश्चन भी आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। आइए आगे का देख लेते हैं हम लोग। ये रहा आपका सेवेंथ क्वेश्चन, एट्थ क्वेश्चन। और देखिए क्वेश्चन नंबर फोर आपका किस टाइप में बना है, फर्स्ट, और ये रहा आपका सेकंड, ठीक है। तो एक आपका आ जाएगा ईवीएस से और एक आपका आ जाएगा बायोलॉजी से, ठीक है। के नीचे भी मैंने कुछ आपको क्वेश्चन पेपर दिए साइंस पार्ट टू के, जिसे आप लोग मेरे टेलीग्राम चैनल से इजीली डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। आपको करना क्या है, मेरे टेलीग्राम चैनल VJ TUTORIAL पर जाना है, उसे ज्वाइन करना है और आप इसे इजीली वहां से डाउनलोड कर सकते हो। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी एक बार आप लोग ज़रूर देखना, ठीक है। ऐसे मैंने पांच क्वेश्चन पेपर सेट आपके लिए नीचे डाल के रखे हैं, आप लोग उसको डाउनलोड कर सकते हो। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि वीडियो आपको बहुत पसंद आया होगा। फिर मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।